Hello student, welcome to YouTube study. आज की इस वीडियो में यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के बच्चों का हिंदी में जो पत्र लेखन आता है बोर्ड एग्जाम में, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, ये छह नंबर का आता है। और इस वीडियो को पूरा अंत तक देख लेते हैं तो छह नंबर कोई नहीं रुकेगा। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। और आज की इस वीडियो में देखिए महत्वपूर्ण जो पत्र लेखन है वो बताएंगे कि इसको अच्छे से तैयार करके अगर जाते हैं बोर्ड एग्जाम में तो एक भी बाहर नहीं जाएगा, आपको जरूर देखने को मिलेगा। और देखिए पत्र कैसे लिखना है बोर्ड एग्जाम में, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। पेपर में पत्र लेखन ऐसे लिखेंगे तो 100 परसेंट आपको नंबर मिलेगा, यानी कि छह नंबर में छह नंबर फुल मिलेगा। और ये चीजें आप देखिए यहाँ पर, हाँ पत्र लेखन में यह गलती मत करना वरना नंबर कट जाएगा, यानी कि जो लास्ट में लिखा जाता है वो क्या है, जो कि गलती नहीं करना है। तो पूरा वीडियो को देखिए और समझ लीजिए। आज की इस वीडियो में देखिए हम आपको पत्र लेखन लिख कर बताएंगे। पूरा वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और टेलीग्राम से तुरंत जुड़ जाइए क्योंकि वहां पे आपको हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड किया जाता है। तो देख सकते हैं सबसे पहले नंबर आपको इंपॉर्टेंट जो पत्र लेखन इसको पहले बता देते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं कैसे लिखना है। तो देखिए सबसे महत्वपूर्ण पत्र लेखन यहाँ पर देखिए पहला नंबर, अपने मोहल्ले में फैली गंदगी की सफाई करने हेतु नगर पालिका अध्यक्ष को एक शिकायती पत्र लिखिए। और देख सकते हैं वेरी आईएमपी इसको बताया गया है। और बोर्ड एग्जाम में देख सकते हैं कितने बार रिपीट कर चुका है, 2020 में आ चुका है और 18 में, 17 में, 16, 14, 13, 2012, मतलब इतने बार ये रिपीट कर रहा है, मतलब बार बार पूछा जा रहा है, तो समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। इसका मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, उस वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। और दूसरा नंबर यहाँ पे बात करेंगे तो ध्यान से देखिए, सेकंड नंबर यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि अपनी उच्च शिक्षा पूरी करने हेतु शैक्षिक ऋण प्राप्त करने हेतु यानी करने के उद्देश्य से किसी बैंक के प्रबंधक को पत्र लिखिए। और ये बोर्ड एग्जाम 2020 में पूछा जा चुका है और ये क्वेश्चन काफी वेरी आईएमपी है और इसी पर मैं आपको लिखकर बताऊंगा। और ये बोर्ड एग्जाम 2022 में जरूर पूछेगा, तो आप ध्यान से देखते रहिएगा। और तीसरा जो बताने जा रहा हूं ये काफी इंपॉर्टेंट, तो ध्यान से देखिए इसमें क्या बताया जा रहा है कि किसी इंटरमीडिएट कॉलेज के प्रधानाचार्य या प्रबंधक महोदय को लिपिक पद या पद नियुक्ति हेतु एक प्रार्थना पत्र लिखिए। और ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं 2020 में, 19 में, 18 में, 17 में, 15, 14, 13, 2012, इतने बार ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो तीनों जो बता रहा हूं तीनों को अच्छे से तैयार कर लेना है आपको। और आज की इस वीडियो में जो दूसरा नंबर है इसी पर आपको पत्र लेखन बताएंगे, तो पूरा अंत तक देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आप जब बोर्ड एग्जाम में जाएंगे और पत्र लेखन स्टार्ट करेंगे, दो पेन का ही यूज करना है, only black pen and blue pen, जो कि डॉट पेन होना चाहिए, पायलट पेन से नहीं बोर्ड एग्जाम में लिखना चाहिए, ठीक है। तो दो चीजें आपको बता दिया मैंने। सबसे पहले पायलट पेन नहीं यूज करना है, ब्लैक पेन और ब्लू पेन यूज करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्लू पेन से लिखकर स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मतलब कि आपको यहाँ पे लेकर चलते हैं, कौन सा था ये वाला।
ये वाला ये वाला है, ठीक है? इसी पर लिखना है ना। क्या बताया जा रहा है कि अपनी उच्च शिक्षा मतलब आगे की पढ़ाई पूरी करने हेतु शैक्षिक मतलब पढ़ाई के लिए ऋण प्राप्त करने के उद्देश्य से किसी बैंक के प्रबंधक को पत्र लिखना है कि मुझे ऋण चाहिए, पढ़ाई करना है इसलिए। तो चलिए इस पर देखिए, आप किसी भी बैंक से अगर ऋण लेना चाहते हैं तो ये पत्र लिख सकते हैं। जैसे भारतीय स्टेट बैंक हो या केनरा बैंक हो या सेंट्रल बैंक हो, किसी भी बैंक का अगर आता है एग्ज़ाम में तो यही प्रक्रिया आप फॉर्मेट अपनाइएगा। किसी भी विषय पर आप पत्र लिख सकते हैं, केवल फॉर्मेट समझ लीजिए कि कैसे लिखा जाता है। और शुरू में और अंत में समझ लेंगे तो बीच में अपने से एक बना करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है सबसे पहले सेवा में, ठीक है। ध्यान से देखते चलिए, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखेंगे सेवा में, इस तरीके से लिख के और यहाँ पे कमा लगा के इस लाइन को छोड़ देना है। अब चले आना ठीक इसके नीचे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, श्रीमान। ध्यान से देखिए तभी आप फॉर्मेट समझ लीजिए बस। श्रीमान, यहाँ पे लिखेंगे श्रीमान, ठीक है, शाखा प्रबंधक, शाखा प्रबंधक, ठीक है, महोदय, ठीक है, यहाँ पे महोदय लिखेंगे और फिर यहाँ पे कमा लगा देंगे। फिर इस लाइन को छोड़ के नीचे आना है आपको, कहाँ पे, नीचे। और यहाँ पे क्या लिखना है, जिस बैंक पे आएगा पेपर में वही बैंक लिखेंगे। भारतीय स्टेट बैंक पर आ जाए तो वहां पे भारतीय स्टेट बैंक, केनरा बैंक पर आ जाए तो केनरा बैंक। तो चलिए मैं केनरा बैंक पे बता देता हूँ, केनरा बैंक, ठीक है, केनरा बैंक। और कहाँ से है, जैसे मेरठ से है तो मेरठ लिख देंगे, मेरठ, और हो गया, इसको यहाँ पे खड़ी पाई दे देंगे। क्लियर, इतना तो समझ में आ रहा है। अब आपको ब्लैक पेन का यूज करना है। आप किस विषय पर आप पत्र लिख रहे हैं ये जरूरी है, ठीक है। विषय अगर नहीं लिखते हैं तो आपका नंबर कट जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे विषय डाल देना इस तरीके से कि किस विषय पर आप पत्र ये लिख रहे हैं, ठीक है, सॉरी लेटर, पत्र, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे अध्ययन, देखते चलिए, अध्ययन के लिए ऋण प्राप्ति, अध्ययन के लिए ऋण प्राप्ति, ऋण प्राप्ति हेतु, ठीक है। इस तरीके से आप विषय डालेंगे। इंपॉर्टेंट चीज इसमें विषय है, आप किस विषय पे पत्र लिख रहे हैं ये लिख लेंगे। अब यहाँ फिर स्टार्ट करेंगे ब्लू पेन से और यहाँ पे लिखेंगे, देखिए ठीक इस लाइन के ठीक नीचे लिखेंगे महोदय, महोदय, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे कमा लगा देंगे, फिर इस लाइन को छोड़ के ठीक नीचे लिखेंगे। अब यहाँ से फॉर्मेट आपका समझना चाहिए, जैसे कि मैं यहाँ पर मैं दिनेश कुमार यादव, देखिए दिनेश कुमार यादव यादव, अब देखिए यहाँ पे हो गया ना। अब यहाँ पर ने चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह, ठीक है, विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय, ठीक है, विश्वविद्यालय, और यहाँ पे मेरठ लिखेंगे, मेरठ, ठीक है। अब इसके आगे लिखेंगे से B S C, B S C, ठीक है, बी एस सी। अब यहाँ पर करेंगे कि परीक्षा प्रथम श्रेणी, ठीक है, प्रथम श्रेणी यानी कि कितना, प्रथम श्रेणी में सत्तर परसेंट मार्क्स, सत्तर परसेंट अंकों, अंकों के साथ, के साथ उत्तीर्ण, के साथ उत्तीर्ण, उत्तीर्ण की है। चलिए इसको पहले मैं पूरा लिख लेता हूं फिर समझाता हूं। अब देखिए इसके आगे क्या लिखेंगे, देखिए मैंने एमबीए, ये क्या लिखे, एमबीए द्विवर्षीय पाठ्यक्रम में प्रवेश लिया है, ठीक है। आगे जो फॉर्मेट है आपका वही लिखना है कि मैंने एमबीए द्विवर्षीय पाठ्यक्रम में प्रवेश लिया है और साथ साथ, ये दो बार लिखे हैं इसका मतलब दो बार साथ साथ है, ठीक है। प्रशासनिक सेवाओं की परीक्षा की तैयारी में, तैयारी के लिए मुझे कितने रुपए, तो दो लाख रुपए की आवश्यकता है। मतलब जितने की आवश्यकता है उस जिस पढ़ाई के लिए आप ले रहे हैं उस पढ़ाई में कितना खर्च लगेगा उसके अकॉर्डिंग आप मांगेंगे, ठीक है। तो उसको सरकार जो है उसको देखेगी कितना खर्च है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो इतना रुपया लिख देंगे, आवश्यकता है। अब इसके बाद देखिए, और मैंने आ, मैं आपके बैंक के अनेक ऋण योजनाओं में से एक योजना के अंतर्गत अध्ययन के लिए ऋण प्रदान किया जाता है। मतलब कह रहा है इसमें आपको बताना है कि मैंने, मैं आपके बैंक की अनेक ऋण योजनाओं में से एक योजना के अंतर्गत अध्ययन के लिए ऋण प्रदान किया जाता है, मतलब मुझे मालूम है। अब देखिए, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके द्वारा प्राप्त ऋण से मेरा अध्ययन पूर्ण होते ही, मतलब जैसे आपकी पढ़ाई पूरा हो जाएगा आपके द्वारा दिए गए ऋण से, तो जल्द से जल्द भुगतान शुरू कर दूंगा। मतलब कि जैसे मेरी पढ़ाई पूरी हो जाएगी तो जल्द से जल्द भुगतान जो है उसका क्या कर दूंगा, शुरू कर दूंगा। इतना लिख देंगे। और जितना भी आपको जरूरत है उसमें ऐड करना चाहते हैं और भी अपनी प्रॉब्लम को उसमें लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, ठीक है। अगर छोटी सी प्रॉब्लम है, पढ़ाई हेतु लिख रहे हैं इसलिए पढ़ाई के बारे में ही लिखेंगे, ज्यादा उसमें कुछ लिखना नहीं है, इतना लिख देंगे। और इसके बाद देखिए, उपयुक्त उद्देश्य हेतु ऊपर दिए गए उद्देश्य के अनुसार आपके सक्रिय सहयोग की अपेक्षा है मुझे, इतना लिख देंगे। इसके बाद देखिए, यही जो मैं बता रहा था कि लास्ट में आपको क्या नहीं करना है, तो यहाँ पे देखिए ये जो है यहाँ पे लास्ट में बताएँगे, यहाँ पहले देखिए धन्यवाद, यहाँ पे लिखेंगे धन्यवाद। अब यहाँ पे डेट, एग्जाम में जिस दिन आप लिख रहे हैं उस दिन का, जैसे कि मान लीजिए पांच तारीख और चौथा महीना 2022 में आपका एग्जाम है, तो इस तरीके से लिख देंगे जिस तारीख को आपका हिंदी का एग्जाम है, ठीक है, डेट लिख सकते हैं। और संलग्नक, जब पत्र लिखते हैं तो संलग्नक आपको बैंक से ऋण लेने के लिए लिखा जाता है कि आप किस बेस पर ले रहे हैं, तो सभी उत्तीर्ण परीक्षाओं की जितने भी आपने परीक्षाएं उत्तीर्ण की है उसका जो संलग्नक होता है सर्टिफिकेट वो जमा करना पड़ता है, तब जाके मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे अंक बताना है कि किस अंक, मतलब कौन कौन से प्रतियां आपने जमा की है, तो जिससे प्रतिया में हो जाएगा प्रतिया वो प्रमाण पत्र, ठीक है, इतना आपको लिख देना है। और यही जो है भवदीय में, भवदीय में एग्जाम टाइम में अपना नाम नहीं लिखना है। एग्जाम जिस टाइम दे रहे हैं उस टाइम में आपका नाम नहीं लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख करके बता दिया है कि ये आपको गलती नहीं करना है। सीधे आप एग्जाम में अ ब लिख सकते हैं, अ, अ ब स, मतलब इस तरीके से आप अपना लेटर को लिख सकते हैं। और जब सही को रियल में लिखना होगा तो यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, ठीक है। तो आप किसी भी विषय पर अगर पत्र लेखन चाहते हैं आसानी से लिखना, तो पहले फॉर्मेट समझिए कि शुरुआत में जो होता है सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक महोदय लिखेंगे, ठीक है। और किस बैंक से आप ऋण लेना चाहते हैं यहाँ पे उस बैंक का नाम लिखेंगे, जैसे केनरा बैंक हो गया, भारतीय स्टेट बैंक हो गया या सेंट्रल बैंक हो गया, ओके, इतना लिख देंगे बैंक। और यहाँ पे किस स्टेट से, मेरठ से तो मेरठ लिख देंगे, जिस स्टेट से वहां पे जहां से आपका शाखा है वहां का लिख देंगे, ओके। और ये इंपॉर्टेंट चीज ये है कि किस विषय पे आप पत्र लिख रहे हैं वो जो है आपको देखा जाएगा एग्जाम टाइम में, ठीक है बाबू। तो विषय जो हो जाएगा आपका अध्ययन के लिए ऋण प्राप्ति हेतु, मतलब मुझे पढ़ाई करना है इसके लिए मैं ऋण ले रहा हूँ, ओके, तो ये विषय में आ जाएगा। अब इसके आगे आपको ये चीजें आपको जरूर ध्यान देना है, किसी भी बड़े अधिकारी को जब करते हैं तो महोदय का यूज करते हैं, है ना, महोदय। और यहाँ पे मैं, और बहुत बच्चे सोच रहे होंगे कि सर क्या एग्जाम में अपना यहाँ पे नाम लिखेंगे, तो देखिए अपना नहीं लिख करके कोई भी किसी भी बच्चे का यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, कोई डाउट नहीं, अपना भी लिख सकते हैं बस यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे नहीं लिखना है भवदीय में, ओके, समझ लीजिए पहली बात। तो मैं दिनेश कुमार यादव ने चौधरी चरण सिंह, ये आप याद रखिएगा कि किस, मतलब जरूरी नहीं कि आप नहीं पढ़ाई किए, लेकिन ये फॉर्मेट जरूर यही चीजें उसमें लिखना है एग्जाम में, तब जाके आपको फुल नंबर मिलेगा। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ से बीएससी परीक्षा प्रथम श्रेणी में पहले श्रेणी में मतलब कि सत्तर परसेंट अंकों के साथ उत्तीर्ण की है, मतलब परीक्षा पास की है।
मैंने एमबीए एमबीए की पढ़ाई द्विवर्षीय पाठ्यक्रम में प्रवेश भी ले लिया है और इसमें पढ़ने के लिए पैसा की खर्च है और साथ साथ दो प्रशासनिक सेवाओं की परीक्षा के लिए भी मुझे क्या करना है, दो लाख रुपए की आवश्यकता है। आप देख सकते हैं। और मैं आपके बैंक की अनेक ऋण योजनाओं में से एक योजना के अंतर्गत अध्ययन के लिए ऋण प्रदान किया जाता है। तो ये जानकारी है मुझे, इतना लिख देंगे। फॉर्मेट समझिए बस। अब मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके द्वारा प्राप्त ऋण मेरा अध्ययन पूर्ण होते ही, यानी मतलब कि पढ़ाई पूरा होते ही जल्द से जल्द भुगतान शुरू कर दूंगा, मतलब कि इसको देना शुरू कर दूंगा। उपयुक्त उद्देश्य हेतु आपके सक्रिय सहयोग की अपेक्षा है। और यहाँ पे लास्ट में लिखा जाता है धन्यवाद। यहाँ पे दिनांक लिखा जाता है कि किस तारीख को आप ये लेटर दे रहे हैं और संलग्नक लिखा जाता है कि किस बेस पर किस प्रमाण पत्र को आप दे रहे हैं, किस पढ़ाई के मतलब के लिए आप पैसा ले रहे हैं। तो यहाँ पे सभी उत्तीर्ण परीक्षाओं की जो मार्कशीट है यहाँ पे लिखते हैं और यहाँ पे अंक की प्रतियां जितने भी आपने जमा किए प्रतियां का यहाँ पे नाम लिखेंगे और प्रमाण पत्र जो भी देंगे वो यहाँ पे लिख देंगे। समझ में आ रहा है ना। और यहाँ पे भवदीय, भवदीय में क्या लिखा जाता है ध्यान से समझिए। अपना नाम नहीं लिखना है, किस टाइम जब एग्जाम में पत्र लिखेंगे तब, और अगर रियल में देना है सच में तो यहाँ पे आपको नाम लिखना है, है ना। समझ में आ रहा है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जाता है। और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पे हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड किया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा सेकंड चैनल का लिंक मिलेगा, उसको तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.